मध्य प्रदेश की Dhar में स्थित Bhojshala का मामला एक बार फिर Supreme Court पहुंच गया है। ये याचिका Hindu फ्रंट फॉर जस्टिस की ओर से दायर की गई है। इस याचिका में Supreme Court की ओर से 1 अप्रैल को दिए गए उस आदेश को वापस लेने की मांग की गई है, जिसके तहत Supreme Court ने ASI की रिपोर्ट के आधार पर मध्य प्रदेश High Court को कार्रवाई करने से रोक दिया था। वहीं इस मामले में Hindu पक्ष का कहना है कि ASI की रिपोर्ट में वहां मंदिर होने की पुष्टि हुई है और अगर मुस्लिम पक्ष को रिपोर्ट पर ऐतराज है तो वो High Court में अपना पक्ष रख सकता है और इस पर High Court उचित आदेश पास करने में समर्थ है।
मध्य प्रदेश के Dhar में स्थित Bhojshala का मामला एक बार फिर Supreme Court पहुंच गया है। यह याचिका Hindu फ्रंट फॉर जस्टिस ने दायर की है। Hindu फ्रंट फॉर जस्टिस ने अपनी याचिका में कहा है कि Supreme Court द्वारा 1 अप्रैल को दिए गए फैसले पर कोर्ट रोक लगाए। आपको बता दें कि Supreme Court ने मुस्लिम पक्ष की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई के बाद कहा था कि सर्वे रिपोर्ट आने के बाद High Court उस रिपोर्ट के आधार पर कोई आदेश पारित न करे। आपको बता दें कि मुस्लिम पक्ष ने Supreme Court में याचिका दायर कर सर्वे पर रोक लगाने की मांग की थी और कहा था कि सर्वे का काम शुरू होने वाला है, लिहाजा Supreme Court तुरंत रोक लगाए। लेकिन Supreme Court ने सर्वे पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था और High Court से कहा था कि सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर कोई आदेश पारित न करे। Hindu फ्रंट ने अपनी याचिका में कहा है कि जो सर्वे की रिपोर्ट High Court में दी गई है, उस रिपोर्ट के आधार पर सनातन धर्म से संबंधित कई चिन्ह मिले हुए हैं। इससे यह साबित होता है कि वहां पर Hindu मंदिर था, इसलिए Supreme Court 1 अप्रैल के अपने फैसले पर रोक लगाए। अब देखना होगा Supreme Court इस याचिका पर कब सुनवाई करता है। Bharat Express के लिए कैमरा पर्सन मधुर के साथ गोपाल कृष्ण।